नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल डॉक्टर सेंडी पर उमीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे आज हम 12th Political Science की दूसरी क्लास लेंगे जिसके अंदर हम अध्याई गुंतिस जिसका नाम है सैयुक्तराष्ट संग और विश्व सांति में योगदान उसके बारे में आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं इस अध्याई को हम दो भागों में पढ़ेंगे सबसे पहले इस अध्याई का जो नाम है वो है सैयुक्तराष्ट संग और उसका विश्व सांती में क्या योगदान है हम बात करते हैं संयुक्त राष्ट संग की जिसको अंग्रेजी भासा में United Nation यानि UN भी कहते हैं तो सुरू करते हैं मित्रो सबसे पहले संयुक्त राष्ट संग अथ्वा United Nation ये जो नाम इसको मिला है वो नाम दिया है अमेरिका के जो तदकालिन राष्ट पती थे फ्रैंकलिन डी रुजवेल्ट उन्होंने ये नाम दिया था संयुक्त राष्ट संग या United Nation संयुक्त राष्ट संग की इस्तापना 24 अक्टूंबर 1925 को हुई थी इसलिए प्रतेक वर्ष चोई सक्टूंबर को संयुक्त राष्ट संग संयुक्त राष्ट दिवस के रूप में मनाया जाता है संयुक्त राष्ट संग की जो इस्तापना हुई थी उसमें पांच परमुक देशों ने अपना योगदान दिया था मित्रों जो संयुक्त राष्ट संग की इस्तापना हुई उसमें पांच परमुक जो देश थे अमेरिका, रूस, चीन, फ्रांस तथा ब्रिटेन अपना परमुक योगदान इसके अंदर दिया था संयुक्त राष्ट संग का जो प्रदान काराली, जो हैड ओफिस हम कह सकते हैं वो नियोर्क अमेरिका में इस्तित है संयुक्त राष्ट संग का जो चार्टर है जिसको हम संयुक्त राष्ट संग का समीदान भी कह सकते हैं तो संयुक्त राष्ट संग के चार्टर में उंग्रिस अध्याई और 111 अनुछेद हैं वर्तमान में संयुक्त राष्ट संग के 113 देश सदश्य हैं मित्रो वर्तमान में अपने संचार में विश्व में देशों की संख्या तो 113 से कहीं ज़्यादा है लेकिन सहयुक्त राष्ट संख्य के जो सदेश्य देश हैं वो 113 देशी है और 113 जो सबसे अंतीम में 113 जो सदेश्य बना था वो था दक्षिन सुडान जो बनाता सन 2011 कंद यानि सहयुक्त राष्ट संख्य का सबसे अंतीम में 113 देश दो सदेश्य बना था वो था दक्षिन सुडान जो बनाता सन 2011 में अगर किसी नए देश को सहयुक्त राष्ट संख्य का सदेश्य बनना है तो सुरुक्सा परिशद जो सहयुक्त राष्ट संख्य का एक अंग है पर्मुकंग है, सुरक्सा परिस्द की सिफारिस पर महासबा द्वारा हिस किसी नए देश को संयुक्तराष्ट संग का सदेश्य बनाया जाता है अब देखो, नए सदेश्य बनाने में संयुक्तराष्ट संग के दो पर्मुकंगों की विशेश भूमिका होती है पहला अंग सुरुक्सा परिशद, दूसरा अंग महासबा अगर सुरुक्सा परिशद सिफारिस करेगी नए देश बनाने की तो ही महासबा किसी दूसरे नए देश को संयुक्तराष्ट संग का सदश्य बनाएगी फिर मित्रों पढ़ते हैं संयुक्त राष्ट संग की सदेश्टा के बारे में मेंबर्सिप के बारे में इसकी संयुक्त राष्ट संग है उसके दो प्रकार के सदेश्य है पहले फर्स्ट नमबर वे सदेश्य जो प्रारंब में सुरुवात में ही संयुक्त राष्ट संग में सामिल हो गए थे तथा जिनोंने सैन फ्रांसिस्को सेमेलन में संयुक्त राष्ट संग के चार्टर या समीदान पर अपने हस्ताक सरकर दिये थे एसे कुल सदेश्य इकावन देश थे प्रारंबे और इकावनवा सदेश्य देश बनाता पोलेंड यानि ये ऐसे इकावन देश थे जो संयुक्त राष्ट संग के साथ सुरुवात से ही चुड़े वे थे उन्होंने 51 देशों ने सेन फ्रांसिसको सम्मेलन में संयुक्त राष्ट संग के चार्टर समीदान पर अपने हस्ताकसर किये थे और 51 सदेश्य देश बनाता पोनेंड दूसरा वो सदेश्य जो संयुक्त राष्ट संग में बाद में सामिल हुए ऐसे सदेशे जो समयुक्त राष्ट संग में उसका चार्टर समीदान बढ़ने के बाद में उसमें सामिल हुए थे फिर मित्रों पढ़ते हैं समयुक्त राष्ट संग के क्या-क्या लक्षे है पहला पर्मुक लक्षे संयुक्तराष्ट संग का विश्वे को यूद से बचाना हमें पता है अभी तक संसार में दो विश्विद हो चुके हैं और संयुक्तराष्ट संग की इस्तापना का एक पर्मुक कारण भी यही माना जाता है कि तिरते विश्विद को रोकने के लिए ही संयुक्त राष्ट संग की स्थापन की गई थी तो संयुक्त राष्ट संग का जो प्रथम लक्षे माना जाता है वो यही है कि विश्वे को संसार को युद से बचाना दूसरा संयुक्त राष्ट संग का लक्षे पुरुस हो इस्तरी हो छोटा देश हो को बड़ा देश हो सभी देशों को समान अधिकार देना ये सम्युक्तराश्ट संग का दूसरा लक्षे है तीसरा सम्युक्तराश्ट संग का लक्षे है विश्वे की सामाजिक उन्नति हो, सामाजिक विकास हो तो था विश्वे के लोगों को एक अच्छा जीवन इस्तर परदान करना ये भी संयुक्तराष्टसंग का एक तीसरा लक्षे माना जाता है परमुक लक्षे माना जाता है कि पूरे संसार की सामाजिक विकास हो और संसार के सभी लोगों का जीवन इस्तर है वो अच्छा हो उसके बाद में हम मित्रो बात करते हैं सैयुक्त राष्ट संग की आधिकारिक भासाएं ओपचारिक जो language है वो कौन-कौन सी है सैयुक्त राष्ट संग की officially language उनके बारे में हम चर्चा करते हैं छे बासाओं को सैयुक्त राष्ट संग की आधिकारिक भासाएं मित्रो बैसे माना जाता है तो देखते हैं कौन-कौन सी ऐसी बासाएं हैं जो सैयुक्त राष्ट संग की आधिकारिक official language है नमबर एक चीनी बासा नमबर दो अंग्रेजी बासा नमबर तीन फ्रेंच बासा नमबर चाह रूसी बासा नमबर पांच इस्पैनिस और नमबर छे अर्बी यह जो छे बासाइं हैं वो सहयुक्त राष्ट संग की आदिकारिक ओफिशली लेंग्वेज मानी जाती है उसके बाद मैं मित्रोम चर्चा करते हैं अंतराष्ट नियाले नियास परिशद आर्थिक तता सामाजिक परिशद सची वाले तता महा सची मित्रोम इसके अगले वाले वीडियो में हम इस अध्याई में जो बचावा है उसके बारे में चर्चा करेंगे सेयुक्त राष्ट संग के इन छे अंगों का विस्ता और पूर्वक हम अध्यान करेंगे अगले वीडियो में अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और सेड जरूर करें और मेरे यूट्यूब चैनल डॉक्त राष्ट संग के जो अध्याय में आज जो कुछ बचावा है उसके बारे में चर्चा करेंगे